Hello everyone, welcome, आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे प्लेटफॉर्म के ऊपर। मैं पीयूष पराशर आप सभी का स्वागत करता हूं। तो हम पढ़ रहे हैं सॉइल मैकेनिक्स। सॉइल मैकेनिक्स में इससे पहले that is chapter number 5 के अंदर हमने परमिएबिलिटी को खत्म किया था। Now we are going to start a new particular chapter, seepage through soil, chapter number 6। तो हेडिंग डालिए कॉपी पे, chapter number 6 seepage through soils. बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। क्वेश्चन सेट करने वालों के गलियारों में ये चैप्टर काफी बदनाम है। गेट में काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चन सेट किए जाते हैं from this particular chapter. So if you are a student and preparing seriously, then you must follow here. ठीक है, अच्छे से समझेंगे। तो देखो होता क्या है सीपेज। परमिएबिलिटी जब हम पढ़ा रहे थे, जब हम एक्सप्लेन कर रहे थे, तो आपको मैंने बताया था कि permeability is the ability of soil medium, जिसके बदौलत सॉइल के अंदर पानी फ्लो कर पा रही है। वो सॉइल मीडियम का एबिलिटी का एबिलिटी का बात करता है परमिएबिलिटी। बट बाबू सीपेज मतलब क्या होता है? सीपेज एक प्रोसेस है। वो जो प्रोसेस जिसके तहत वाटर आपकी फ्लो कर रही है, उस ओवरऑल प्रोसेस को सीपेज बोला जाता है। पानी जब सॉइल मीडियम के अंदर फ्लो करेगी तो क्यों करेगी? वाटर जब भी फ्लो करेगा क्यों करेगा? High head to low head. Water will always flow from high head to low head. मतलब एक समतल जगह पे तुम एक बूंद पानी का गिरा दो, वो आगे ना पीछे जाएगा, वो वहीं पे रहेगा। लेकिन जैसे एक ऊंचाई वाला लोकेशन है, यहाँ पर एक बूंद में पानी का गिराऊंगा तो ये लुढ़कते लुढ़कते आ जाएगी। तो यहाँ पे total head with respect to datum, मैं अभी समझाऊंगा चीजें डेटम वगैरह क्या होती है। लेट सपोज Fluid Mechanics आपने देख ही रखा होगा, तो ये डेटम है। तो विथ रेस्पेक्ट टू डेटम अगर टोटल अगर टोटल हेड देखा जाए तो यहाँ पे सबसे ज्यादा एनर्जी पानी के पास, यहाँ पे कम, तो वो अपना एनर्जी को मिनिमाइज करने का कोशिश करेगा, इसलिए वो high energy to low energy flow करेगा। कोई भी चीज अपना एनर्जी, अपना ऊर्जा को खत्म करने की कोशिश करती है। जैसे मैं अभी जवान हूं और कुछ समय बाद बुढ़ा हो जाऊंगा, बुजुर्ग हो जाऊंगा, उमरदार हो जाऊंगा, लाठी डंडा लेके चलूंगा, तो एनर्जी मिनिमाइज हो रही है ना, वही चीज होती है। नेचर भी फॉलो करता है वही चीज। तो फ्लो जब भी होगी इन सॉइल, वो होगी from total high head to low head. तो ये जो ओवरऑल प्रोसेस है, this process is called as seepage. इसी का एनालिसिस करना है हमको, ठीक है। डेफिनेशन लिखिए, seepage is a process in which liquid flow through a porous medium from high head to low head. एक पोरस मीडियम, एक सॉइल मीडियम जो कि पोरस मीडियम है, इसमें एक लिक्विड फ्लो कर रही है। और लिक्विड यहाँ जनरली हमने फ्लूइड नहीं लिखा, हम यहाँ पे लिक्विड लिखे हैं क्योंकि यहाँ पे तरल ही है, है ना, हम वाटर का बात कर रहे हैं। तो liquid flow through a porous medium from high head to low head, इस ओवरऑल प्रोसेस को सीपेज बोला जाता है।
समझे? तो यहाँ पे देखिए, चूंकि हेड की कुछ बात आ रही है, हेड वगैरह का कुछ बात आ रहा है, तो आपने Fluid Mechanics में देख रखा होगा बर्नौली एनर्जी इक्वेशन। तो आपने Fluid Mechanics में बर्नौली एनर्जी इक्वेशन पढ़ रखा होगा, वहां पे हेड, टोटल हेड को कैसे लिखा जाता है किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट में, मतलब एक फ्लो हो रही है, उस फ्लो में कोई भी एक सेक्शन पे टोटल हेड हम कैसे लिखेंगे? Total head total head comprises of three things, datum head, ठीक है, एक पर्टिकुलर रेफरेंस मान लो, लेट्स सपोज हम यहाँ पे बर्नौली एनर्जी इक्वेशन का आपको एग्जांपल देते हैं। लेट्स सपोज कि एक पाइप है, ठीक है, वो इस तरह से प्लेस्ड है एक हॉरिजॉन्टल ग्राउंड पे, इस पाइप में प्रेशर है P, फ्लूइड का प्रेशर, यहाँ पे कोई एक फ्लूइड फ्लो हो रही है, है ना, किसी चीज की फ्लो हो रही है। ये आपका डेटम है, यहाँ पे मैंने एक डेटम कंसिडर किया, एक हॉरिजॉन्टल सरफेस, एक डेटम मैंने कंसिडर किया, इसको मैं कह रहा हूँ डेटम, एक रेफरेंस मैंने कंसिडर किया, ठीक है, डेटम। तो जब मैं यहाँ मेजरमेंट करूंगा टोटल एनर्जी का या टोटल हेड का, वो पाइप के सेंटर पे कर रहा हूं, तो इस डेटम से पाइप का सेंटर कितना हाइट पर है, लेट्स सपोज कि वो जेड हाइट पर है। इस पाइप में प्रेशर है P और इस पाइप में जो भी फ्लूइड फ्लो हो रही है उसकी वेलोसिटी है V, है ना। तो किसी भी एक सेक्शन पे, किसी भी एक सेक्शन पे कहने का मतलब या किसी भी एक पॉइंट पे, फॉर एग्जांपल मैं ये सेक्शन कंसीडर कर रहा हूं, this particular X X section, X X section, तो इस पर्टिकुलर एक्स एक्स सेक्शन पे जो टोटल हेड हम लिखेंगे, है ना, total head at that X X section equal to क्या लिखेंगे, pressure head, pressure head P upon, pressure head को हम कैसे लिखते हैं, P अपॉन रो जी। रो मतलब mass unit, mass unit of या sorry mass density of that particular fluid जो उसमें फ्लो कर रहा है, P upon rho g plus V square by two g plus datum head Z. मतलब यहाँ पे it is total head at any any point in flow comprises of three thing, pressure head, pressure head plus velocity head plus datum head. इसको हेड फॉर्म में कह रहे हैं, मतलब इसका यूनिट क्या है, इसका ओवरऑल यूनिट आएगा आपका मीटर या सेंटीमीटर इस फॉर्म में, मीटर और सेंटीमीटर इस फॉर्म में आपका यूनिट आएगा। क्यों? जेड का यूनिट क्या है, सेंटीमीटर में, v square upon two g का यूनिट सेंटीमीटर में, पी अपॉन रो जी का यूनिट सेंटीमीटर या मीटर जो भी है, है ना। तो हेड फॉर्म में है ये इक्वेशन जो मैं आपको लिखाया हूं एनर्जी का, किसी मतलब फ्लो में किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, ये हेड फॉर्म का इक्वेशन है।
इसको हम एनर्जी फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ठीक है। हम Fluid Mechanics में वहां पे एक्सप्लेन किए हैं आपको कि एनर्जी फॉर्म में डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में कैसे लिखते हैं। तो ये pressure head plus velocity head plus datum head, या फिर आप इसको कह लीजिए ऐसे कि ये pressure energy plus kinetic energy plus potential energy, ये तीन चीजों का समेशन होता है फ्लो में किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे टोटल एनर्जी। समझे क्या? अब देखिए सॉइल के अंदर क्या होता है ना, मैं सीधा सीधा बात कहता हूं। सॉइल के अंदर जो फ्लो हो रही है वो एक पोरस मीडियम, सॉइल आपका एक पोरस मीडियम है, इसके अंदर जो फ्लो हो रही है वो पोर्स में हो रही है, और वो फ्लो को हमने लेमिनार एज्यूम कर रखा है, उसका वेलोसिटी काफी कम है, वेलोसिटी इज वेरी लो। जब सॉइल के अंदर जो पानी फ्लो हो रही है उसकी वेलोसिटी काफी लो है, तो उसके कारण जो हेड बन रही होगी, काइनेटिक हेड या velocity head v square upon two g, ये इतना कम होगी कि उसका कोई सिग्निफिकेंस ही नहीं होता। वो इतना कम होगा कि उसका कोई सिग्निफिकेंस ही नहीं होता। इसलिए इन सॉइल मैकेनिक्स या सीपेज एनालिसिस कह लो, सॉइल मैकेनिक्स के अंदर जब हम सीपेज एनालिसिस कर रहे होंगे, सॉइल के अंदर कहीं भी फ्लो हो रही है तो किसी भी सेक्शन पे तुमको टोटल हेड लिखना है तो तुम प्रेशर हेड लिखोगे प्लस डेटम हेड लिखोगे। That is we are ignoring velocity head in case of soil mechanics. समझ गए बात को? क्यों इग्नोर करते हैं? क्योंकि velocity of flow is very low within the pore, इसलिए जो वेलोसिटी हेड बनती है ओवरऑल उसकी मैग्नीट्यूड काफी कम होती है, तो उसको ऐड करना नहीं करने का कोई मतलब नहीं है, उसको इग्नोर सीधा मारते हैं। ये पॉइंट यहां तक क्लियर हुई। अब देखो सॉइल के अंदर जो प्रेशर हेड है वो क्या होती है। ये जो प्रेशर हेड है this is what pore water pressure, मतलब ये पानी पे हम बात कर रहे हैं ना, सीपेज और किसका हो रहा है, पानी का, तो वो पानी पोर में फ्लो कर रहा है, तो उस पानी में प्रेशर है कुछ ना कुछ, तो वो जो प्रेशर है पानी में जो पोर के अंदर है उसको क्या बोलते हैं, पोर प्रेशर। कैसे मेजरमेंट करोगे पोर प्रेशर को? पीजोमीटर लगा के। तो जब मान लो सॉइल है, एक पर्टिकुलर डेप्थ का सॉइल है, ये पर्टिकुलर डेप्थ ऑफ सॉइल है, यहाँ पे वाटर टेबल था यहाँ पे, तो इसके नीचे जो भी सॉइल होगा वो सैचुरेटेड होगा, मतलब हाइड्रोस्टैटिक कंप्रेशन में होगी, हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर वेरिएशन हो रही होगी इस पर्टिकुलर सॉइल मास में, यहाँ पे जो सॉइल है। मान लो तुमने पीजोमीटर यहाँ पे लगाया, पीजोमीटर कहाँ लगाया, यहाँ पे, ये पीजोमीटर ऐसे, तो पानी कहाँ तक चढ़ जाएगी, यहाँ तक, जहां तक वाटर टेबल। तो this particular height is your piezometric head. क्या यही प्रेशर हेड नहीं हो जाएगा? यही प्रेशर हेड हो जाएगा सॉइल के केस में, that is pore water pressure upon Unit weight of water, that will be your piezometric head या pressure head in case of water. और डेटम तो बाकी है ही, डेटम कहीं कंसिडर कर रहे हो तो डेटम हेड बनेगा, नहीं तो डेटम नहीं कंसिडर कर रहे हो तो नहीं बनेगा। लेकिन हमको कंसिडर तो हरदम करना ही होता है डेटम। अभी समझेंगे चीजों को धीरे धीरे, लेकिन पहले ये बात तो समझ गया ना कि टोटल हेड किसी भी सेक्शन पे फ्लो में बेसिकली बर्नौली साहब के अकॉर्डिंग क्या होता है, P upon rho g plus V square upon two g plus Z, है ना। और दो पर्टिकुलर पॉइंट के बीच में जब फ्लो होगा तो ये चीज ध्यान रखिएगा, फ्लो हमेशा high head to low head होगा, high energy to low energy होगा। अब जब दो पर्टिकुलर पॉइंट के बीच में फ्लो होगी तब कुछ हेड लॉसेस भी होगा, और मुख्य रूप से जो हेड लॉस होती है उसको हम कहते हैं फ्रिक्शनल हेड लॉस। समझ गए? मतलब यहाँ पे जो टोटल एनर्जी था, यहाँ पे जो टोटल एनर्जी था फ्लो के पास जो बच रही है उनमें डिफरेंस होगा, ठीक है, उनमें क्या होगा, डिफरेंस होगा, ये ज्यादा होगी ये कम होगी। क्यों? यहां से यहां तक आते आते हेड लॉस हो गया, और वो खास करके फ्रिक्शनल हेड लॉस होता है। इमेजिन करो पानी फ्लो कर रहा है सॉइल के वॉइड के अंदर, अगल बगल सॉइल है, तो एक दूसरे से रब हो रहा है कि नहीं, वही तो लॉस है। उसी में जो एनर्जी खर्च हो गई वही लॉस है। अगर खर्च नहीं होती तो फ्लो में लगा जाती, फ्लो होने में, बट उतना फ्लो होने में नहीं लगा रही है, कुछ ना कुछ खर्च हो जा रहा है, जो खर्च हो जा रहा है वो हेड लॉस है, तो उतना हेड यहां से यहां तक पहुंचते पहुंचते लॉस हो गया। या समझो मतलब दिल्ली से निकले, दिल्ली से निकले मुंबई जानी है, दस हजार लेके निकले थे, बचा तुम्हारे पास हजार, नौ हजार गया, तो वो हेड लॉस है तुम्हारा, नौ हजार रुपया तुमने उड़ा दिया, फूक दिया, कम पैसे खर्चा करो। समझे क्या? लिखिए, when water flow through soil mass, total head at any point generally consist of three parts. Generally consist of SIST, consist of three parts. अब ये थ्री पार्ट्स कौन कौन से हैं बाबू? ऊपर लिखवाया था, प्रेशर हेड, वेलोसिटी हेड। हम थोड़ा सा कुछ बेसिक बात करेंगे, उसके बाद हम केवल सॉइल मैकेनिक्स से ही स्ट्रिक्ट रहेंगे, मतलब अटैच रहेंगे, ठीक है। ये थोड़ा लग रहा होगा फ्लूइड वाला सिस्टम चल रहा है, लेकिन थोड़ा सा कुछ कुछ बेसिक जानकारी होना चाहिए। और ये डेटम हेड, तो ये तीन तरह का हेड होता है। डेटम हेड मतलब उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं जैसे जेड, वेलोसिटी हेड जैसे कि मतलब V square by two g, ये वेलोसिटी हेड हो गया। प्रेशर हेड मतलब पी अपॉन रो जी जैसे लिख रहे हो, पी अपॉन रो जी, ये प्रेशर हेड हो गया, है ना। पी क्या है? प्रेशर इन दी फ्लो, जैसे कि अपने केस में सॉइल के केस में जो पानी के पास प्रेशर है पोर में, that is pore water pressure, तो पोर वाटर प्रेशर let's suppose उसको क्या रिप्रेजेंट करते हैं? यू, है ना। पोर वाटर प्रेशर को क्या रिप्रेजेंट करते हैं? यू, यू, तो U upon rho W G, water का बात करेंगे, यू मतलब पोर प्रेशर।
Pore pressure. तो ये चीज यू अपन रो जी, ये जो वैल्यू निकल के आ रही है इसको हम क्या बोल सकते हैं, पीजोमेट्रिक हेड। मतलब किसी भी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे जब पीजोमीटर लगाओगे उसमें कितना पानी चढ़ गया, पीजोमेट्रिक हेड है ना, यही चीज तो है पीजोमेट्रिक हेड, यही चीज आपको है pressure head in case of soil mechanics, समझे। प्रेशर हेड मतलब क्या, pore water pressure upon rho g, या फिर इसको हम यू अपन गामा डब्ल्यू कह सकते हैं। मतलब अगर वाटर है तो pore water pressure upon gamma W ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं, समझ गए। अब यहाँ पे वो पॉइंट को अटैच कर देते हैं कि सॉइल के केस में क्या होता है, लेमिनार फ्लो है, धीरे धीरे फ्लो हो रही है, वेलोसिटी कम है, इसलिए वेलोसिटी ही चूंकि कम है तो वेलोसिटी के कारण जो हेड बन रही है उसकी भी मैग्नीट्यूड कम है, इसलिए हम वेलोसिटी हेड को सॉइल मैकेनिक्स के केस में इग्नोर कर देते हैं। Hence overall in case of soil mechanics at any point in at any point of flow the total head consist of two parts only, pressure head data. इस नोट को आगे लिखिए, क्या लिखिए, लिखिए। हल्ला मच गया तेरे गांव में, घनी सियानी घनी सियानी घनी सियानी। हम लोग पढ़ाने का तो पढ़ाते हैं, बट मार्केट में कुछ और ही चल रहा है। शेयर करो दोस्तों दबा के, मजा आ जाएगा। सिंस सीप सिलेक्शन दिलवा के रहेंगे, मेहनत करो कूट के। तो लिखिए, since seepage or flow through soil is laminar and velocity of flow in seepage is very less, hence, अच्छा सीपेज और flow through soil is laminar के केस में सॉइल में रेनॉल्ड्स नंबर की वैल्यू जो होती है वो लेस देन इक्वल टू 1 होती है, ध्यान रखिएगा।
ठीक है, ये डेटा कभी कभी पूछ लेता है। रेनॉल्ड्स नंबर वगैरह क्या होता है सब कुछ आप Fluid Mechanics में देख रहे होंगे। Soil is laminar and velocity of flow in seepage is very less, hence velocity head can be neglected at any point for further analysis in soil mechanics. Velocity head को आप नेग्लेक्ट कर सकते हो। Hence total head any point consist of pressure head and datum head only. Bracket में लिख दिया मैंने कि अब जो हम सॉइल मैकेनिक्स में किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे टोटल हेड निकाल रहे होंगे तो हम देख रहे होंगे कि प्रेशर हेड कितना है वहां पर, और उस पर्टिकुलर पॉइंट पे डेटम हेड है यदि तो कितना है, दोनों को ऐड कर देंगे, यही टोटल हेड दे रहा होगा। T H equal to P H plus D H, T H equal to P H plus D H, total head equal to datum head plus pressure head, है ना। चलो यार अब एक एक करके देखते हैं बाबू। अब डेटम हेड को देखने का तो कोई मतलब है नहीं। डेटम हेड मतलब जैसे कि इस, जैसे कि ये एज्यूम करो ये एक पर्टिकुलर सॉइल मास है। अब ये पर्टिकुलर सॉइल मास के अंदर लेट्स सपोज यहाँ पर कहीं पर एक पॉइंट है और आपने डेटम जो है इस पर्टिकुलर सॉइल मास का जो 2D में मैंने एक फोटो दिखाया था उसका बेस को डेटम कंसिडर कर रखा है। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट के लिए डेटम हेड कितना हो गया बाबू, इतना, ये हाइट इस पर्टिकुलर पॉइंट के लिए डेटम हेड इतना। अब वही बेस के लिए है ना, मतलब बेस वाले पॉइंट पे ही तुम देख रहे हो तो वहां के लिए डेटम हेड जीरो। इससे जैसे जैसे ऊपर जाओगे डेटम हेड कुछ ना कुछ बढ़ते चलेगा, टॉप पे डेटम हेड सबसे ज्यादा होगा मैक्सिमम, तो वही हो डेटम हेड। अब प्रेशर हेड इस पर्टिकुलर पॉइंट पे पीजोमीटर लगाओ, पीजोमीटर में जितना पानी चढ़ गया वो प्रेशर हेड, तो वो प्रेशर हेड प्लस ये रेफरेंस से जो आपने कंसिडर कर रखा है, जो कि जनरली जो सॉइल आप डायग्राम कंसिडर करोगे उसका बेस ही होता है, या फिर क्वेश्चन में अलग से डेटम बता रखा होगा कि इसको डेटम कंसिडर करो, नहीं तो जनरली जो अपना डायग्राम होता है उसी का बेस जो होता है उसी को हम डेटम कंसिडर करते हैं। तो वहां से उस पर्टिकुलर पॉइंट की हाइट प्लस उधर पीजोमीटर लगाया, कितना पानी चढ़ गया, तो वही total head of that particular point. उसे उससे नीचे आओगे फिर टोटल हेड निकालो, हर एक पॉइंट पे अलग अलग हम टोटल हेड निकाल सकते हैं, समझे। तो एक एक करके देखते हैं। हेड तो सॉइल के केस में आप प्रेशर हेड कैसे मेजर करोगे? ओके, तो सबसे पहले हम एक सॉइल मास आपको बनाते हैं, एक सॉइल मास बना के दिखाता हूँ। जैसे देखिए ये एक मैंने सॉइल मास को कंसिडर किया, अब इसमें आपको क्लियरली दिख रहा है कि वाटर टेबल इस सॉइल मास में यहाँ पे कहीं पे मैंने वाटर टेबल बताने की कोशिश की है। तो वाटर टेबल के नीचे जो भी सॉइल है उसके पोर्स में देखो ब्लू ब्लू मैंने जो बताया उसके पोर्स में पानी है, और वाटर टेबल के ऊपर सॉइल आपका बल्क सॉइल है, आप उसमें कह सकते हो वाटर नहीं है, जो पोर्स है उसमें वेपर है।
है ना। अब इसमें हम डिफरेंट पॉइंट, कोई दो पॉइंट कंसिडर कर लेते हैं, वहीं पे अंडरस्टैंड कर लेते हैं। एक तो ये पर्टिकुलर पॉइंट ए और ये पर्टिकुलर पॉइंट यहाँ पर कहीं पर हम पॉइंट बी को कंसिडर कर लेते हैं। अभी तुमको निकालनी है pressure head at point A. अगर मैं पूछूं तो आप सबसे पहले आपका क्या फर्ज बनता है कि ये आइडेंटिफाई करो कि पॉइंट ए के ऊपर मतलब कितना हाइट पे वाटर टेबल है। लेट्स सपोज ये एच ए हाइट पर है, है ना। तो pressure head at point A, pressure head at A कितना होगा, H A. This will be सीधा सीधा प्रेशर हेड, समझे। पॉइंट ए पे प्रेशर हेड कितना, एच ए। सिमिलरली मान लो आपको प्रेशर हेड दिखना है पॉइंट बी पर, तो आप पॉइंट बी के ऊपर ये आइडेंटिफाई करो वाटर टेबल कितना ऊपर है पॉइंट बी से, तो आपको सीधा पता चल रहा है कि लेट्स सपोज इस पर्टिकुलर हाइट पे है, पॉइंट बी से एच बी हाइट पर है आपका वाटर टेबल। तो pressure head, pressure head P H at point B is equal to सीधा सीधा एच बी। तो क्या समझ में आ रहा है कि किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर आपको प्रेशर हेड पता करनी है तो हाइट ऑफ वाटर टेबल को देखिए। क्या देखेंगे? हाइट ऑफ वाटर टेबल को देखेंगे। हाइट ऑफ वाटर टेबल देख, देख लेंगे, वो पता लग जाएगा, तो आपको पता लग जाएगा कि what is the pressure head at that particular point. Clear है? नाउ डेटम हेड, अगर मैं डेटम हेड का बात यहीं पे कर दूं, लेट्स सपोज जैसे ये सॉइल प्रोफाइल बताया, तो इसका जो ये बेस है इसको मैं reference as a reference as a reference या एज ए डेटम हम इसे कंसिडर कर रहे हैं, है ना। तो मैं अगर datum head at point A अगर मैं आपसे पूछूंगा तो आप बोलोगे सर पॉइंट ए कितना ऊपर है इस रेफरेंस से, आपको ये पता लगानी है। लेट्स सपोज पॉइंट ए इतना ऊपर है, एच वन ऊपर है, तो datum head at point A H one हो जाएगा। एच वन या फिर जेड वन लिखते हैं, ठीक है, जेड लिख देते हैं इसको, जेड वन, जेड वन ऊपर है, तो डेटम हेड एट या जेड ए लिख दो, datum head at point A हो जाएगा आपका Z A. Datum head at point B, तो आप बोलोगे सर इस डेटम से पॉइंट बी कितना हाइट पर है, तो जेड बी हाइट पर है, तो datum head at B will be equal to Z B. ये डी एच क्या लिखा मैंने, ये लिखा मैंने डेटम हेड। क्लियर है चीजें, समझ गए बात को? मतलब आपको अगर प्रेशर हेड निकालनी है किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे तो हाइट ऑफ वाटर टेबल को निकालो, चेक करो हाइट ऑफ वाटर टेबल क्या है, that will be your pressure head at that particular point. Clear है? दूसरा तरीका भी है प्रेशर हेड को बताने का, क्या है, पीजोमीटर लगा दो उसी पर्टिकुलर पॉइंट पे, पीजोमीटर लगा दो। जैसे पॉइंट ए, यहाँ पे तुमको निकालनी है प्रेशर हेड, तो यहाँ पे लगाओ पीजोमीटर, लगाया मैंने piezometer, this is the piezometer, है ना, पीजोमीटर लगा दिए। पॉइंट बी पे भी निकालना है तो पॉइंट बी पे भी हमने पीजोमीटर लगा दिया।
पॉइंट बी पे भी हमने पीजोमीटर लगा दिया। अब देखो कहानी क्या है, बात क्या है, बात एकदम सीधी सीधी बात। देखो ये बात तो पहले से तय है कि पॉइंट ए और पॉइंट बी पे, चूंकि यहाँ पे वाटर है इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, तो यहाँ पे पोर प्रेशर तो होगा, तो यहाँ पे पोर प्रेशर है मान लो यू ए पॉइंट ए पे, और पॉइंट बी पे जो पोर प्रेशर है वो है यू बी। तो ये पोर प्रेशर जितना भी होगा उस प्रेशर के करस्पॉन्डिंग पीजोमीटर में पानी चढ़ जाएगी। कहां तक चढ़ेगी? यहाँ पे जैसे ये वाला केस है, यहाँ पे कोई कैप मतलब कुछ भी नहीं हुआ है, कोई कैपिलरी वगैरह कुछ नहीं है, ये आपका वाटर सरफेस है, है ना, तो पानी आपका जो वाटर टेबल है वहीं तक चढ़ेगा दोनों पीजोमीटर में, यहाँ और ये यहाँ, है ना। अब बोलोगे प्रेशर हेड कितना, तो जितना हाइट तक पानी चढ़ गया पीजोमीटर में वही हो जाएगा प्रेशर हेड। तो क्या ये देखो एच ए हाइट तक ही चढ़ा है, ये एच ए चढ़ा, और इस वाले केस में क्या ये एच बी, ये पॉइंट बी से एकदम मान लो सेंटर पे हम लगा रहे हैं पीजोमीटर को, है ना, ऐसा लगा रहे हैं कि पीजोमीटर का सेंटर वो पॉइंट बी है, तो क्या ये एच बी चढ़ा है जो हमने पहले से डायग्राम में दिखा रहा था, दिखा दिखा रखा था एच ए और एच बी, क्या उतना ही चढ़ा है पानी, है ना। तो प्रेशर हेड निकालने का तरीका दो, किसी भी पॉइंट पे प्रेशर हेड तुमको पता लगानी है तो उस पॉइंट के ऊपर वाटर टेबल को चेक करो कहाँ है, या तो वो, या अगर पीजोमीटर वगैरह क्वेश्चन में दे रखा है तो पीजोमीटर में कितना हाइट तक पानी चढ़ा है, जितना चढ़ा है वही होगा तुम्हारा प्रेशर हेड उस पर्टिकुलर पॉइंट के लिए, समझे। और डेटम हेड तो क्लियर, जो सॉइल प्रोफाइल होगा उसका बेस को जनरली हम डेटम कंसिडर करेंगे, अगर डेटम नहीं दिया गया है तो बेस को जनरली डेटम मान के हम डेटम हेड कैलकुलेट किया करेंगे। अगर डेटम अलग से क्वेश्चन में सवाल जो भी हम सॉल्व कर रहे होंगे उसमें अलग से कोई डेटम दे रखा है, देन हम उसको कंसिडर करेंगे, समझे। फिर वहां से डिफरेंट पॉइंट्स का डेटम हेड फाइंड आउट कर रहे होंगे कि वो डिफरेंट पॉइंट कितने हाइट पर है। तो इस तरह से हम total energy at at any particular point निकाल लिया करेंगे सॉइल के अंदर। कैसे? Pressure head at that particular point plus datum head of that particular point. जैसे पॉइंट ए पर तुमको टोटल एनर्जी बतानी है तो तुम बताओगे H A plus Z A. Point B पर आपको टोटल एनर्जी बतानी है तो आप बताओगे H B plus Z B, like this, समझे। टोटल एनर्जी मतलब टोटल हेड, टोटल हेड का बात करो, यहाँ हेड फॉर्म में चीजों को लिखेंगे वो ज्यादा सिंप्लीफाइड अप्रोच होती है और न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी इसी फॉर्म में आते हैं। ओके, तो हेड फॉर्म में यहाँ पे चीजों को हम देख रहे हैं। तो ये समझ में आया ये वाला एक सिस्टम। तो ये डायग्राम बनाओ, एक मिनट यार मेरे को बैठने में थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है। ये डायग्राम बनाओ, डायग्राम बनाने के बाद ये लिखो pressure head at A, pressure head at B, datum head at A, datum head at B, ये लिखिए चीजों को डायग्राम बना के सेंटेंस एक लिखवाता हूं, उसके बाद और भी बहुत सारी चीजें बताता हूं।
लिखिए चीजों को। Pressure head at any point can be determined either by observing water table above that point or by observing height of water in piezometer. अच्छा, एक चीज ध्यान रखना कि अगर आर्टिशियन प्रेशर के अंदर नहीं है तो पीजोमीटर जब किसी पॉइंट पे इंसर्ट करोगे तो पानी कहां तक चढ़ेगा, जहां तक वाटर टेबल है वहीं तक चढ़ेगा, उससे ज्यादा नहीं। हमेशा ध्यान रखना, अगर आर्टिशियन प्रेशर के अंदर नहीं है तो, अगर है तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है, जितना प्रेशर पे है उतना हाइट तक पानी चढ़ेगा। आगे, datum head is the height और depth of the concerned point from datum. एक डेटम आप आ, मतलब कंसिडर करेंगे, वहां से उस पॉइंट का हाइट या डेप्थ, मतलब मान लो डेप्थ कहने का मतलब डेटम ऊपर कंसिडर कर लिया, जैसे मैंने बोला डेटम नीचे लिया तो हाइट देख रहे हैं, या डेटम को मैंने ऊपर ही मान लिया तो डेप्थ देख रहे होंगे, कुछ भी हो सकता है, हाइट और depth, anything we can say, समझे? वेल, अच्छा एक चीज मैं यहाँ पे बताना भूला नहीं, अभी बता रहा हूं, सुनो। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा था, ये पीजोमेट्रिक हेड का थोड़ा देखो, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा था कि यहाँ पे जो पोर प्रेशर है वो यू है, तो यू ए जितना पोर प्रेशर है उसके करस्पॉन्डिंग पानी चढ़ जाएगा, तो pore pressure U A equal to कितना है, अगर आप लिखोगे तो आप लिखोगे रो डब्ल्यू जी एच, यही हम लिखते थे, या फिर इसको सिंपली गामा डब्ल्यू एच हम लिखते थे, या एच ए लिखेंगे इस केस में स्पेशली एच ए, यही फॉर्मूला लिखेंगे ना pore pressure at point A का, है ना। तो यहां से यही एच ए का अगर हम कैलकुलेशन कर रहे हैं दिस पर्टिकुलर एच ए, तो एच ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, pore pressure at point A divided by gamma W, pore pressure at point A divided by gamma W. अब इसी इक्वेशन में है ना, जैसे आपने अभी निकाल लिया क्या, H A equal to pore pressure at gamma W, pore pressure at point A upon gamma W, तो पोर प्रेशर का फॉर्मूला क्या है, gamma W upon H A, sorry gamma W into H A. मतलब हम ऐसे कर देते हैं, पोर प्रेशर का वैल्यू यहाँ से पुट कर देते हैं, pore pressure equal to gamma W H A लिख सकते हैं, डिवाइडेड बाय नीचे गामा डब्ल्यू है ही, तो क्या ये गामा डब्ल्यू गामा डब्ल्यू खत्म, एच ए बराबर एच ए बचा, समझ समझे कि नहीं? मैं मतलब उल्टा पुल्टा के डाल दिया उसी इक्वेशन में, है ना। तो इस ये ये बेसिक चीजें, बेसिक कैलकुलेशन ये चल रही है यहाँ पे, ठीक है। अब जैसे कि ये लिख लो और एक पॉइंट लिख लो, क्या लिखोगे, जैसे यहाँ पे दो पॉइंट है, पॉइंट ए एंड बी, तो आप बोलोगे सर वाटर का फ्लो किधर से किधर हो रहा होगा, पॉइंट ए से बी हो रहा होगा ना, पॉइंट बी से ए हो रहा होगा, ये हम कैसे पता लगाएं? तो बड़ा सिंपल सा तरीका है, water will always flow flow from total high head to total low head. Water will always always flow from Flow from total high head to total low head. ध्यान देना, टोटल हेड का बात हो रहा है यहाँ पे, total high head, total head का बात हो रहा है, high head to total low head. अभी जैसे अभी हमने एक डायग्राम देखा, उसी डायग्राम के केस में अगर मैं पूछूं total head at point A कितना, आप बोलोगे sir pressure head at point A H A plus datum head at point A Z A. मैं बोला total head at point B कितना, बोला sir pressure head at point B plus datum head at point B. अभी चूंकि हमको ये वैल्यूज पता नहीं है, H A H B Z A Z B, इनका वैल्यूज पता नहीं है, तो इसलिए हम यहाँ पे क्लियरली ये नहीं बता पा रहे हैं कि कौन सा बड़ा है, टी एच ए बड़ा है या टी एच बी बड़ा है, तो इसलिए हम यहाँ पे फ्लो प्रिडिक्ट नहीं कर पाएंगे। लेकिन जो फ्लो होने का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो क्या है, high to low, low to high कभी फ्लो नहीं होगा, हाई टू लो। अगर लो टू हाई फ्लो करवाना है तो लोअर पॉइंट पे पंप लगाओ, जब पंप लगाओगे तब ना एनर्जी देगा, एडिशनल प्रेशर एनर्जी देगा, तब फिर लो से हाई फ्लो होगी, समझे। लेकिन नॉर्मली अगर नेचुरली नेचुरली आप देखोगे तो high head to low head हमेशा फ्लो होता है। इसीलिए ट्यूबवेल या बोरवेल वगैरह जब बनाते हैं, नीचे पंप डालते हैं तब ना पानी निकलता है जी। हाँ, पंप नहीं होगा तो अपने आप निकल जाएगा, नहीं निकलता। वो अपने आप निकलने का भी एक केस होता है, कौन सा बता रखा है, कन्फाइंड एक्वीफर। कन्फाइंड एक्वीफर में मान लो जो आर्टिशियन प्रेशर है या फिर जो कन्फाइनमेंट है एक्वीफर का, उसमें जो एक्वीफर मटेरियल में जो पोर प्रेशर है वो मान लो इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा कि जैसे ही आप ड्रिल करते हो, जैसे आप एक्वीफर को पंचर करते हो, ठीक है, तो वो ग्राउंड के ऊपर पानी निकल रहा है, वो हो सकता है क्योंकि वो अंदर प्रेशर उतना है, समझे, तो वो अलग केस है। लेकिन इन जनरल अगर तुम देखोगे जो नॉर्मल अनकन्फाइंड एक्वीफर वगैरह होता है या कन्फाइंड एक्वीफर भी जिसमें प्रेशर उतना ज्यादा नहीं है, तो वहां पे अगर पंचर करेंगे या वहां पे अगर ड्रिल करेंगे, बोर बनाएंगे, तो वहां हमको पंप डालनी होगी उस वाटर को लिफ्ट करने के लिए, हम एडिशनल प्रेशर डाल रहे हैं उसको, समझे। वेल, ये पंप वगैरह का कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा रखा है अच्छे तरीके से हाइड्रोलिक मशीन के अंदर। अगर जरूरत पड़े तो पढ़ लीजिएगा, नहीं तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। बहुत लेंदी इन डेप्थ जाके पढ़ा रखा है, ओके। एक पॉइंट और सुनो, सीपेज हेड या हाइड्रोलिक हेड क्या होता है? सीपेज हेड या इसी को हम हाइड्रायूलिक, हाइड्रायूलिक हेड भी कहते हैं। इसको स्मॉल एच से जनरली रिप्रेजेंट किया जाता है। It is what? It is nothing but difference of total energy between two point. Difference of total energy, sorry यार, difference of total head between two point. ठीक है, this is your seepage head. मतलब बेसिकली आप ये इसको समझो ना, ये एक पॉइंट है, ये एक पॉइंट, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक पानी को फ्लो करके पहुंचनी है, है ना। तो यहाँ पे टोटल एनर्जी कुछ है, यहाँ पे टोटल एनर्जी कुछ है, इन दोनों का डिफरेंस जो आप कैलकुलेट कर रहे हैं that is your seepage head. मतलब आप ये समझो यहाँ पर जो पानी है जो इसको यहाँ तक चल के जाना है, उसके पास ये सीपेज हेड के बराबर का पैसा है जो वो खर्च कर सकता है यहाँ से यहाँ तक पहुंचने में। दैट इज इतना का एनर्जी वो खर्च कर सकता है और इतना का एनर्जी वो लॉस कर सकता है यहां से यहां तक पहुंचने में, इससे ज्यादा नहीं। और इसी सीपेज हेड के अंदर उसको फ्लो होना है, इसी सीपेज हेड के अंदर उसको फ्लो होना है। तो ये सीपेज हेड जितना ज्यादा होगा, सीपेज हेड जितना ज्यादा होगा उतना तेजी से फ्लो होगा। डार्सी लॉ में हमने देखा था, क्या देखा था? Velocity is directly proportional to hydraulic gradient I, तो V equal to K into I आता था। तो I क्या था? Head loss per unit length या seepage head per unit length है। तो V directly proportional to H, मतलब सीपेज हेड अगर ज्यादा तो ज्यादा, मतलब पर यूनिट लेंथ वो ज्यादा ज्यादा हेड स्पेंड कर रहा होगा। ज्यादा हेड स्पेंड करने का मतलब ज्यादा तेजी से रस के साथ पानी बह रही होगी पोर में, ऐसा कि मान लो उधेड़ दे सॉइल को इधर उधर, उतना तेजी से रस में पानी बह रहा होगा पोर्स के अंदर, वह भयानक वेलोसिटी के साथ। लेकिन वेलोसिटी उतना भी ज्यादा नहीं कि हमको वेलोसिटी हेड कंसिडर करना पड़ जाए, है ना, वो ओवरऑल कमी है, लेकिन तुलनात्मक रूप से हाँ इस सीपेज हेड अगर ज्यादा तो वेलोसिटी ज्यादा देखने को मिलता है, है ना। लेकिन उतना भी ज्यादा नहीं कि हम यहाँ पे वेलोसिटी हेड कंसिडर करके बैठ जाए, नो नो नो, वो नहीं चलेगा भाई, वो नहीं करते, वो तो हमने पहले ही खत्म कर दिया है ना कि वेलोसिटी हेड इग्नोर ही नहीं करेंगे। उतना भी कुछ हो जाए हम यही मान के चल रहे हैं कि सॉइल के पोर्स के अंदर जो फ्लो है वो लेमिनार कंडीशन में है, स्मूथ फ्लो है, लो वेलोसिटी पे फ्लो है, इसलिए वो जो वेलोसिटी हेड का कंपोनेंट तुम टोटल हेड में देखोगे बहुत ही कम है, negligible amount, so it can be neglected. तो हमने पहले ही नेग्लेक्ट कर दिया उसको, तो उस चीज को कंसिडर नहीं करना। ओके।
अब देखो एक कंसेप्ट सिखाते हैं डैम का। डैम वगैरह इसको इस, इस, इस वाले चैप्टर में डैम वगैरह आप बहुत देख रहे होंगे। लेट्स सपोज ये एक डैम प्रोफाइल है बाबू, ग्रेविटी डैम है मान के चलो। ग्रेविटी डैम भी आपका इरिगेशन इंजीनियरिंग का टॉपिक है, जहां पे हम कंप्लीट एनालिसिस करते हैं forces over gravity dam everything each, ठीक है। ये आपका एक डैम प्रोफाइल है, दिस इज योर डैम। अब ये क्या है, this is your base of dam, ये डैम का बेस है, बेस ऑफ डैम। मैं क्या कर रहा हूं, एक डेटम भी कंसिडर कर लेता हूं। Let's suppose let's suppose I am considering a particular datum, है ना, इसको मैं एज ए डेटम कंसिडर करता हूं। ये डेटम से ये जो बेस है इसका जो हाइट है, लेट्स सपोज, छोड़ो वो जो है देखेंगे अभी। लेट्स सपोज कि यहाँ पर एक पर्टिकुलर पॉइंट है, पॉइंट ए, यहाँ पे एक पर्टिकुलर पॉइंट है, पॉइंट बी। नाउ यहाँ पर जो हाइट है वाटर की, लेट्स सपोज वो है इतना, जो वाटर सरफेस है वो इतने लेवल पे, और ये जो हाइट है ये है लेट्स सपोज फोर मीटर। यहाँ पर जो हाइट है वाटर सरफेस की, लेट्स सपोज वो है इतना, ये जो हाइट है let's suppose it is two metre, ठीक है। और लेट्स सपोज ये डेटम से पॉइंट ए और पॉइंट बी दोनों का हाइट सेम है, that is six metre. Let's suppose अभी मुझे ये बताओ फ्लो कहां से कहां तक हो रहा होगा, हमको बेसिक ही पता लगानी है कि from where flow is occurring, A to B occur हो रहा होगा या बी टू ए हो रहा होगा। मतलब यहाँ पे हो रहा होगा सीपेज, क्योंकि ये जो बेस मटेरियल है, ये जो बेस ऑफ डैम है, इसके नीचे क्या है, मिट्टी है ना बाबू, इसके नीचे तो सॉइल है ना आपका भाई। इधर क्या है, इधर आपका सॉइल है, दिस इज योर सॉइल, है ना, ये पूरा का पूरा आपका सॉइल है। तो इस सॉइल में फ्लो होगा, ठीक है, इस सॉइल में फ्लो होगा, सीपेज होगा, डैम के बेस से सीपेज होगा, सीपेज होते हुए फ्लो हो, होगा। अब वो जो फ्लो होगा वो कहां से कहां तक होगा ये हमको पता लगानी है। बी से ए हो रहा होगा या ए से बी हो रहा होगा, तो ये पता लगाने का कॉन्सेप्ट आपको मालूम क्या, टोटल हेड जहां ज्यादा होगा वहां से फ्लो स्टार्ट होके टोटल हेड जहां कम होगी वहां तक फ्लो जा रही होगी। तो आपको क्या करना होगा, अभी आपको टोटल हेड का कैलकुलेशन करना है। पॉइंट ए पे टोटल हेड कितना है, पॉइंट बी पे टोटल हेड कितना है। तो इसके लिए एक टेबल बनाया जाता है, ये टेबल फॉर्मेट ध्यान रखना, इसी तरीके से हम कैलकुलेट करेंगे।
देखिए ये जो टेबल है इसमें हम लिखेंगे क्या, तीन चीजें रहेंगे, सॉरी ये पॉइंट रहेगा आपका, पॉइंट, फिर ये ऐसा pressure head, datum head, total head. तो दो ही पॉइंट अपने पास यहाँ तो अभी फिलहाल, पॉइंट ए पॉइंट बी। चलो एक एक करके अब आंसर दो। क्या आंसर दोगे? डायग्राम को देख के आंसर देना। पॉइंट ए पे प्रेशर हेड कितना, तो बोलोगे sir to check pressure head at point B I have to find the height of water table above point A. बोला वेरी गुड वेरी गुड बाबू, कहाँ है height of water table above point A? 4 metre sir, लिख दिया। पॉइंट ए का डेटम हेड सर 6 मीटर दिख रहा है मेरे को, तो ये है 6 मीटर। पॉइंट बी पे pressure head sir height of water table above point B is 2 metre. Point B पे datum head sir 6 metre only. तो टोटल हेड पॉइंट ए पे 10 मीटर सर, पॉइंट बी पे टोटल हेड 8 मीटर सर। तो total head at point A is greater than total head at point B. Flow is occurring from occurring from point A to B, A to B under seepage head of seepage या हाइड्रोलिक हेड, है ना, सीपेज हेड या हाइड्रोलिक हेड ऑफ 2 मीटर। क्यों? तुम 10 माइनस 8 करोगे तो 2 मीटर बचेगा, है ना। सीपेज हेड क्या है? Difference of head between two point, total head between two point, total head at point A minus total head at point B, 10 minus 8 equal to 2 meter, that is your seepage head. तो flow is occurring from A to B under seepage head of 2 meter. तो फ्लो यहाँ पे बेसिकली क्या हो रहा है, हम बात कर रहे हैं सीपेज का, मतलब पॉइंट ए से वाटर एंटर करेगा इस सॉइल में और एक फ्लो पाथ, एक पाथ को कंसिडर करते हुए इसके ऊपर आएंगे, फ्लो नेट वगैरह जब एक्सप्लेन करेंगे तो कैसे कैसे फ्लो होता है सब चीज आपको समझ में आएगा। तो एक पाथ को पकड़ते हुए ये ऐसे फ्लो करेगा ये पानी, है ना। जो डायरेक्शन ऑफ फ्लो है वो आपका किधर से किधर होगा, it will be basically from point A to B, ऐसा फ्लो हो रहा होगा।
समझे क्या ये चीजें? एक तो ये पहला एनालिसिस, ये मान लो पहला, पहला एनालिसिस है। पहला क्यों? जैसे यहाँ इस वाले केस में मैंने डेटम को, अ, some at particular some depth हमने कंसिडर कर रखा था फ्रॉम बेस ऑफ डैम, है ना। तो लेट्स सपोज ये फर्स्ट डेटम था। अब मैं डेटम चेंज करता हूँ, I am changing datum, what I am doing is I am changing datum. मैं डेटम चेंज करके ये जो बेस ऑफ डैम है इसी को मैं डेटम कंसिडर कर लेता हूँ, datum 2। Let's suppose second case में मैंने क्या किया, इसी को मैंने डेटम कंसिडर कर लिया। तो अब ऐसे केसेस में तुमको निकालनी है टोटल प्रेशर हेड वगैरह, तो टेबल बनाओ। तो देखो, देखना यहाँ से एक बढ़िया एनालिसिस होके निकलता है, एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है, क्या है, करना चाहिए यार कभी कभी ऐसा ये सब चीजों को भी। Point, pressure head, datum head, total head, point A point B. Pressure head कितना पॉइंट ए पे, वही 4 मीटर। डेटम हेड, अरे datum base of the dam को ही डेटम तुमने कंसिडर कर लिया, 0। पॉइंट बी पे total head 2 metre, datum head again 0, base of the dam, total head 4 metre, 4 metre, यहाँ पे 2 मीटर। सो अभी देखिए, as I have changed the datum, देखना बस, मैंने जैसे डेटम को चेंज किया टोटल हेड की वैल्यू चेंज हो जा रही है at different point. Point A पे टोटल हेड 4 मीटर हो गया, पहले कितना था 10 मीटर। पॉइंट बी पे टोटल हेड 2 मीटर हो गया, पहले कितना था 8 मीटर। तो as I am changing the datum, total head at point changes, objective, but something is remaining constant, and what is that? कुछ तो कांस्टेंट रह रहा है जो कि चेंज नहीं हो रहा है। सीपेज हेड देखो बाबू, सीपेज हेड क्या, सीपेज हेड एच अगर मैं लिखूंगा इस केस में, seepage head H which is equal to total head at point A minus total head at point B. आप बोलोगे तो ये होगा 4 मीटर माइनस 2 मीटर, तो कितना हो गया 2 मीटर। तो सीपेज हेड पहले कितना था, लिखवाया तो था 2 मीटर, अभी कितना आ रहा है 2 metre. Seepage head remains constant means club करके अगर सेंटेंस बोलूं, upon changing datum total head at point changes but seepage head remains constant.
क्लियर? नोट में डालिए इसको। और एक चीज चेंज नहीं हो रहा है, सीपेज हेड तो चेंज नहीं हो रहा, वो तो मैंने बोला, प्रेशर हेड भी चेंज नहीं हो रहा है, देखो प्रेशर हेड भी चेंज नहीं हो रहा है। अब ना लगा दी, लिखो लिखो, by changing the datum pressure head and seepage head, bracket में difference of total head will not get affected, ये अफेक्ट नहीं हो रहा, only total head at different point changes. केवल क्या चेंज हो रहा है बबुआ? टोटल हेड, और सब कुछ ठीक है। अच्छा यार यहाँ पे तुम कंफ्यूज भी हो जाओगे, देखो डेटम हेड भी चेंज हो गया ना, लेकिन अगर ये सेंटेंस का मतलब ही यहाँ पे क्या है, हम डिफरेंट पॉइंट पे डेटम हेड को चेंज कर रहे हैं, है ना, तो चेंजिंग डेटम हेड वहीं से स्टार्ट किया है, तो दो चीज चेंज नहीं हो रहा, प्रेशर हेड नहीं चेंज होता, सीपेज हेड, ये जो एच हम यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं difference between two total head at two point, इसको इसी को हम बोलते हैं सीपेज हेड या हाइड्रोलिक हेड, हेड या सीपेज हेड। ओके, तो डेटम चेंजिंग करने के कारण ये वाला और प्रेशर हेड चेंज नहीं होता डिफरेंट पॉइंट पे, बाकी टोटल हेड और डेटम हेड तो अब चेंज किया ही है, तो वो दोनों चेंज हो रहा है। ठीक है, कंसेप्ट सीखते हैं बाबू सीपेज हेड या हाइड्रोलिक हेड का। ठीक है, इसका थोड़ा अलग से डिस्कशन करते हैं, देखिए मजा आएगा। ये है क्या, ये बात तो मालूम है। दो पॉइंट के बीच में अगर फ्लो हो रहा है तो इस पॉइंट पे टोटल हेड, इस पॉइंट पे टोटल हेड, दोनों का डिफरेंस निकालोगे तुमको पता चल जाएगा कि व्हाट इज सीपेज हेड या hydraulic head. It is the difference between total head under which flow takes place from one point to other. यही आपका सीपेज हेड। एक मैं आपको एक डायग्राम सिखाता हूं, सुनिए, एक कंडीशन एनालिसिस करते हैं, देखना। लेट्स सपोज कि आपका ये एक सॉइल प्रोफाइल है, ये कोई एक सॉइल प्रोफाइल है, बहुत इंपॉर्टेंट है सुनना। अच्छा, और सॉइल प्रोफाइल को और थोड़ा नीचे से ले लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ये आपका एक सॉइल प्रोफाइल है, ये थोड़ा मिटा देते हैं। ये जो सॉइल प्रोफाइल है इस पे मैं कुछ पॉइंट्स को कंसिडर करता हूं।
लेट्स सपोज कि this is your point A, this is your point B, this is your point C. ये आपका पॉइंट ए हो गया, एक मिनट, ये आपका पॉइंट ए हो गया, ये आपका पॉइंट ए हो गया, ये आपका पॉइंट बी हो गया, ये आपका पॉइंट सी हो गया, ए बी सी। अब देखिए हम इसमें पीजोमीटर लगाते हैं पॉइंट ए पे। लेट्स सपोज पॉइंट ए पे जो पीजोमीटर लगाया है वो ये लगाया है। पॉइंट बी पर भी एक पीजोमीटर लगा डालते हैं, ठीक है। पॉइंट बी पर भी मैंने एक पीजोमीटर लगाया है, पॉइंट सी पर भी एक पीजोमीटर मैंने लगा दिया है। सुनना समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कंसेप्ट। पॉइंट सी पर भी मैंने एक पीजोमीटर लगा दिया। तीन पॉइंट पे तीन अलग अलग पीजोमीटर। पीजोमीटर लगाने का मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है? प्रेशर हेड पता लगाने का। प्रेशर हेड क्या होगा? जो हाइट ऑफ वाटर होगा पीजोमीटर में वही होगा प्रेशर हेड, ठीक है। तो लेट्स सपोज, समझा रहा हूं, बता रहा हूं, सुनना। लेट्स सपोज जो पीजोमीटर ए है, जो पॉइंट ए पे लगा था उसमें यहां तक पानी थी, पॉइंट बी में यहां तक आई, पीजोमीटर सी पे यहां तक आपको पानी दिख रहा है। तो ये लेट्स सपोज ये point A, point B, point C तीनों एक ही लाइन में लाई कर रहा है, है ना, एक ही प्लेन पे लाई कर रहा है। Let's suppose this is your H A value, ये क्या है? एच ए हो गया, that is pressure head at point A. Let's suppose this is your H B value, pressure head at point B, this is your H C value, pressure head at point C, ठीक है। तो यहाँ पे किस तरह से प्रेशर हेड डिक्रीज हो रहा है? प्रेशर हेड डिक्रीज हो रहा है यहां से यहाँ आया। ये ये वेरिएशन लीनियर होता है बाबू, ठीक है, ये वेरिएशन लीनियर होता है, स्ट्रेट लाइन। इस तरह से आपका प्रेशर हेड डिक्रीज हो रहा है। एक मिनट, ओके, लाइक दिस, एक मिनट, ये जो लाइन होता है ना, दिस इज योर लीनियर, इसको कभी कभी हम हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन भी कहते हैं, ठीक है। H G L, fluid mechanics में आप इस लाइन के बारे में पढ़ रहे होंगे, ओके। अब देखो यहाँ पे डेटम देखो मैं कहाँ कंसीडर कर रहा हूँ। लेट्स सपोज यहाँ पर जो पीजोमीटर सी में जो वाटर लेवल था, लेट्स सपोज ये वाटर लेवल के करस्पॉन्डिंग एक हॉरिजॉन्टल लाइन मैं बना रहा हूँ और इसी हॉरिजॉन्टल लाइन को मैंने कह दिया कि ये आपका डेटम है।
ठीक है। तो ये डेटम हेड, इसका जेड सी, इसका डेटम हेड जेड बी, इसका डेटम हेड जेड ए, ये क्लियर है, Z C Z B Z A. Let's suppose ये लेंथ ऑफ सॉइल सैंपल जो था, इस लेंथ ऑफ सॉइल सैंपल को हम टोटल कहते हैं L. This was the length of soil sample, L length का ये सॉइल सैंपल था। क्लियर है, ये कंडीशन है। अब हमको point A, point B, point C, तीनों पॉइंट पे आप ये डायग्राम बना लो कॉपी पे, जो चीजें मैंने दिखाई आपको ये डायग्राम बना लो। अब हमें क्या करना है, point A, point B, point C पे pressure head, datum head, total head, pressure head, datum head, total head, ये निकालनी है। तो टेबल बनाएंगे, ये रहा आपका वो टेबल, ये points, pressure head, datum head, total head, point, pressure head, datum head, total head. This is your point A, point B, point C, A, B, C. Pressure head at point A आपने लिख दिया H A, pressure head at point B आपने लिख दिया H B, pressure head at point C आपने लिख दिया एच सी। डेटम हेड कैसे लिखेंगे, देखो डेटम को हमने ऊपर कंसिडर कर लिया है, ठीक है, डेटम को ऊपर कंसिडर कर लिया है। मान लो डेटम को अगर नीचे कंसिडर करते हैं, लेट्स नीचे कहने का मतलब यहाँ पर कहीं पर ये अगर डेटम होता है ऐसे, तो हम हाइट बता रहे होते, ये हाइट, तो हम प्लस में लिखते हैं पॉजिटिव। लेकिन हम ये कंसिडर कर लिया, हम डेप्थ दिख रहे हैं, तो डेप्थ को जनरली नेगेटिव लिखा जाता है। ये आप हाइट कह लो, है ना, कितने हाइट पे है पॉइंट, अब ये डेटम से कितने डेप्थ पे है पॉइंट। डेप्थ को जनरली हम नेगेटिव लिखेंगे, अगर हाइट होता उसको हम जनरली पॉजिटिव लिखते हैं। तो डेटम प्लस माइनस आप कुछ भी लिख सकते हो। यहाँ पे हमने एज्यूम कर लिया उसको डेटम, इसलिए जो डेटम हेड है पॉइंट ए का उसको मैं लिख रहा हूँ minus Z A, point B का minus Z B, point C का minus Z C. Total head point A कितना, pressure head plus datum head, मतलब H A minus Z A, H B minus Z B, H C minus Z C.
अब जरा ध्यान से डायग्राम को देखो, डायग्राम को देखोगे तो तुमको पता चलेगा H C is equal to Z C, वो दोनों बराबर है, क्योंकि हम जो पीजोमीटर में वाटर लेवल था पॉइंट सी पर, उसी को हमने डेटा कंसिडर कर लिया है। तो H C equal to Z C, अगर ऐसा है तो क्या ये वैल्यू जीरो नहीं हो जाएगा पॉइंट सी पे? आपका टोटल हेड जो पॉइंट सी पे आपको मिल रहा है इट इज योर जीरो, तो सीपेज हेड बराबर कितना होगा अगर आप निकालोगे तो total head at point B minus total head at point C, जो कि होगा H A minus Z A which is equal to H seepage head. Seepage head per unit length H A minus Z A upon divided by length of soil, वो क्या देगा? वो देगा आपको हाइड्रोलिक ग्रेडियंट। सो अगर मैं लिखूं यहाँ पे कि total head at point A equal to H A minus Z A, total head at point C equal to H C minus Z C which is nothing but equal to zero. तो seepage head H equal to total head at point A minus total head at point C which is equal to H A minus Z A minus zero. तो H equal to H A minus Z A, है ना। और यहाँ पर आपको ये भी समझ में आ रहा है कि total head at point A is greater than total head at point C, क्योंकि यहाँ पे कुछ ना कुछ वैल्यू है, यहाँ पे कुछ भी वैल्यू नहीं है। So flow is from A to C. अब इसी केस में अगर मैं हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लिखूं, सॉरी ये हाँ hydraulic gradient gradient it will be equal to what? Hydraulic gradient will be equal to what? Hydraulic gradient अगर मैं लिखूं it will be equal to I, which is nothing but head loss upon length of flow. एक मिनट यार, तो हेड लॉस कितना हो रहा है सीपेज हेड के बराबर H A minus Z A upon length of flow कितना है A to C, that is length of soil L. This is your hydraulic gradient I, समझे? और ये जो लाइन मैंने बताया इसको हम बोलते हैं H G L, hydraulic gradient line, है ना। इसको हम क्या बोलेंगे? H G L, hydraulic gradient line. ये लीनियर होती है, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन।
ठीक है, अब हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन क्या होता है? वो पॉइंट्स, मतलब पीजोमेट्रिक हेड को कनेक्ट करता हुआ पॉइंट्स को अगर एक लाइन से जोड़ देंगे तो वो होता है हाइड्रोलिक ग्रेडियंट लाइन। तो पीजोमेट्रिक हेड जो आपका है उसको कनेक्ट करता हुआ लाइन आपने जोड़ दिया है एक स्ट्रेट लाइन के फॉर्म में, जो मतलब पीजोमेट्रिक हेड को कनेक्ट करता हुआ डिफरेंट पॉइंट्स पे जो पॉइंट्स है उनको एक लाइन के माध्यम से आपने कनेक्ट कर दिया है, तो that particular line is your hydraulic gradient line. इसको हम बोलते हैं एच जी एल। ठीक है, तो इसी हाइड्रोलिक ग्रेडियंट को मैं कैसे लिख सकता हूं? मैं इसको और फॉर्म में ऐसे लिख सकता हूं, rate of change between, rate of change of head between point under consideration, या फिर मैं ऐसे भी लिख सकता हूं कि hydraulic gradient I is equal to head loss, या फिर head to be spend, head to be spend मतलब वो हेड जो आपको खर्चा करना है किसी दो पॉइंट के बीच में, divided by head, length of soil in which head to be spend. आप ऐसे कह सकते हो। लेंथ ऑफ सॉइल बहुत इंपॉर्टेंट लिखवा रहा हूं, इजी वे में लिखवा रहा हूं, इसका सिग्निफिकेंस अलग है आगे। Length of soil in which head to be spend, हम ऐसे लिख सकते हैं। जो हेड आपको किसी दो पॉइंट के बीच में स्पेंड करना है, एच, जैसे यहाँ पे किया था H A minus Z A divided by length of soil जिसके बीच में वो हेड आपको स्पेंड करना है, that is your hydraulic gradient. अब एक इंपॉर्टेंट टर्म चालू होने जा रहा है इस पर्टिकुलर चैप्टर का, सीपेज प्रेशर। ये समझ लो सीपेज प्रेशर जो टर्म है इस चैप्टर का धड़कन है, दिल है, है ना, तो इसको समझना। देखो सीपेज प्रेशर मतलब सीपेज होने के कारण प्रेशर। इमेजिन करो यहाँ पे एक सॉइल है, this is a soil, different soil particles हैं, वॉइड्स होंगे इसमें, तो इन वॉइड्स के थ्रू से फ्लो हो रहा है। जब फ्लो हो रहा है, पानी का फ्लो हो रहा है, तो पानी क्या कर रहा है, ड्यू टू सीपेज, है ना, जब पानी फ्लो हो रहा है तो ड्यू टू सीपेज वो उसके आगे अगर कोई सॉइल पार्टिकल आ रही है तो उसमें एक प्रेशर लगा रहा है, मतलब प्रेशर लगा रहा है, मतलब सॉइल पार्टिकल को, अगर यहाँ पर सॉइल पार्टिकल है तो इसके आगे मान लो फ्री स्पेस है, ठीक है, फ्री स्पेस है, उसके आगे फिर एक पार्टिकल है, तो इस पे प्रेशर लगाएगा तो ये पार्टिकल आगे बढ़ेगी, ऐसा समझ लो। अगर इधर से फ्लो होगा तो इस तरफ प्रेशर लगाएगा, means in direction of flow pressure लग रही होती है। सीपेज प्रेशर किधर लग रही होती है, उसकी डायरेक्शन क्या है, इन डायरेक्शन ऑफ फ्लो। जिस डायरेक्शन में आपका पानी फ्लो कर रहा है उसी डायरेक्शन में सीपेज प्रेशर लग रहा होता है। ये इसका मूल है, मतलब मेन लाइन कि in direction of pressure, in direction of flow seepage pressure act. और ये सीपेज प्रेशर बेसिकली इन फॉर्म क्या है, किस फॉर्म में है, फ्रिक्शनल हेड लॉस, फ्रिक्शन के फॉर्म में, फ्रिक्शन लगा रहा है ना, फ्रिक्शन लग रही है, ड्रैग लग रही है, फ्रिक्शनल ड्रैग, मतलब ये इधर से पा-, ये पानी है, इधर सॉइल पार्टिकल्स, तो पानी सॉइल पार्टिकल्स से घिस रहा है, है ना, जिस कारण से एक फ्रिक्शनल ड्रैग आ रही है सॉइल के ऊपर, सीपेज प्रेशर आ रही है। अगर इधर से फ्लो करेगा तो प्रेशर इधर लगेगी, अगर इधर से फ्लो कर रहा है प्रेशर इधर लगेगी। That is in direction of flow seepage pressure is acting. ये फ्रिक्शन है, समझे। बेसिकली यहाँ पे अंदर जो हो रही है वो क्या हो रही है, फ्रिक्शनल ड्रैग आपको देखने को मिल रहा है। अब इसको हम कैलकुलेट कैसे करेंगे, सीपेज प्रेशर को कैसे निकाला जाए, seepage, seepage head into gamma W, वो फॉर्मूला होती है सीपेज प्रेशर को निकालने का। तो वेल, पहले इसको लिखते हैं सीपेज प्रेशर। आप समझ गए सीपेज प्रेशर क्या है, लिखिए इसको। When seepage of water occur through soil, जब पानी का सीपेज हो रहा है सॉइल के थ्रू से, टोटल हेड, जो भी हेड था वही हेड लॉस होना चालू होता है। तो वो जो हेड लॉस हो रही है, मतलब एनर्जी घटते हुए जो चल रही है, वो चीज किस रूप में घटती है, as a viscous friction, friction के कारण वो एनर्जी घटती है, है ना। तो वो, वो जो एनर्जी घट रही है वो किस फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है, एक तरह का फ्रिक्शनल ड्रैग में कन्वर्ट हो रही है। पानी, सोचो, इमेजिन करो यहाँ सॉइल पार्टिकल, पानी उसके बगल से झट से निकलेगा, तो एक तरह का ड्रैग अप्लाई किया ना, फ्रिक्शनल ड्रैग अप्लाई किया ना सॉइल पार्टिकल के ऊपर, उसी कारण से वो एनर्जी घटा, और वो जो एनर्जी घटा वो फ्रिक्शनल ड्रैग के फॉर्म में कन्वर्ट हुआ, है ना। तो यही जो फ्रिक्शनल ड्रैग है यही उसी डायरेक्शन में, देखो कहने का मतलब इस डायरेक्शन में पानी बहा है ना, तो सॉइल पार्टिकल इधर है, तो पानी क्या कोशिश कर रहा है सॉइल पार्टिकल को कि आप मेरे साथ चल, चल मेरे साथ, चल मेरे साथ। तो जिस डायरेक्शन में वाटर की फ्लो है उसी डायरेक्शन में एक फ्रिक्शनल ड्रैग इंट्रोड्यूस हुआ, और इसी फ्रिक्शनल ड्रैग को हम सीपेज प्रेशर कहते हैं। क्लियर है, समझे क्या? इसी फ्रिक्शनल ड्रैग को हम कहते हैं सीपेज प्रेशर। अब पानी जितना तेजी से बहेगा सीपेज प्रेशर उतना ज्यादा अप्लाई करेगा। ऐसा क्यों कह रहा हूं, अभी थोड़ा देर में समझ में आएगा। देखो, कह देना और उसको साबित करना दोनों होना चाहिए, है ना। इंजीनियरिंग में बिना प्रूफ के, बिना जस्टिफिकेशन के कुछ एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए अपने को। लिखिए, frictional drag in direction of flow on soil particle, this drag force result in seepage pressure on soil mass in direction of flow. This seepage pressure is given as, इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं, this seepage pressure pressure is calculated as follow, calculated as follow.
H equal to H into gamma W. इस तरह से हम निकालेंगे सीपेज प्रेशर। जो इन डायरेक्शन ऑफ फ्लो लग रही है वो इस तरह से कैलकुलेट होती है, H इंटू गामा डब्ल्यू। अब ये H गामा डब्ल्यू क्या है, ये है सीपेज प्रेशर। तो देखो सीपेज प्रेशर इक्वल टू मैंने बोला H गामा डब्ल्यू। H क्या है, seepage head. Seepage head, seepage head मतलब the difference of total head between two points. मान लो flow between point A to B हो रहा है तो total head at point A minus total head at point B if flow is from A to B, और जो फ्लूइड फ्लो हो रहा है उसका यूनिट वेट। तो इसका ओवरऑल यूनिट देखो, जैसे सीपेज हेड है उसका यूनिट कैसा मीटर में होगा, गामा डब्ल्यू का unit kilo newton per metre cube, तो ये मीटर ये पर मीटर क्यूब, तो इधर से एक मीटर इधर से एक मीटर खत्म, तो बचा क्या unit overall kilo newton per metre square. क्या यही होता है प्रेशर का यूनिट? अब देखो मैंने क्यों बोला कि जितना तेजी से फ्लो करेगा उतना ज्यादा सीपेज प्रेशर होगा। Seepage pressure is directly proportional to seepage head. जो सीपेज हेड है it is directly proportional to velocity of flow, Darcy law है ना। तो हम ये कह पाएंगे कि जितना तेजी से, जितना वेलोसिटी जितना तेज होगा, ठीक है, इसका मतलब सीपेज हेड वो ज्यादा होगी। जब सीपेज हेड अगर ज्यादा हो रही है, सीपेज प्रेशर वो ज्यादा लगाएगी। ज्यादा तेजी से फ्लो किया मतलब ज्यादा तेजी से फ्लो किया, मान लो को, कोई यहाँ पे सॉइल पार्टिकल है, उसके बगल से ज्यादा तेजी से पानी निकला उसको घिस करके, तो उससे ज्यादा फोर्स लगा रही है ना, कोई आराम से निकल रहा है शांति से, कोई मतलब नहीं, ये अपने जगह पे खड़ा है, सॉइल पार्टिकल अपने जगह पे खड़ा है। लेकिन तुम नदी वगैरह में देख लो ना यार, नदी वगैरह में जब फ्लो होता है, जब बहुत तेजी से फ्लो होने लगती है तो पत्थर भी फ्लो के साथ लुढ़कने लगता है। वो एग्जाम्पल को समझो। लेकिन अगर धीरे धीरे फ्लो हो रहा है, पत्थर अपनी जगह पे बैठा है आराम से, लेकिन तेजी से आ गई तो वो भी आगे निकल जाती है उसके साथ। वही है ड्रैग, समझे, उसी को हम ड्रैग यहाँ बतिया रहे हैं, ठीक है। तो अब यहीं से थोड़ा एनालिसिस आगे बढ़ाएंगे। तो सीपेज प्रेशर ये रहा, तो सीपेज प्रेशर को हम जनरली पी एस लिखते हैं, तो P S equal to H gamma W आपको मिला। तो एच इक्वल टू क्या है, देखो एच इक्वल टू क्या है, I equal to hydraulic gradient equal to head loss per unit length, है ना, या फिर जो लेंथ है, या फिर उस लेंथ ऑफ सॉइल को हम ये लिखते हैं जेड। लेट्स सपोज जनरली जो लेंथ ऑफ सॉइल है ना, ठीक है, ये आपका एक सॉइल मास है, ठीक है, इसमें जो सीपेज होगा ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है।
इसमें जो सीपेज होगा तो हेड अवेलेबल है एच, सीपेज हेड, एंड जो लेंथ ऑफ सॉइल है वो है जेड मान लो, ठीक है। तो H upon Z this is equal to hydraulic gradient, तो एच इक्वल टू क्या हो गया, आई इंटू जेड। तो इस तरह से फॉर्मूला लिखते हैं, स्टैंडर्ड फॉर्मूला, ये नोटेशन को यूज करते हुए, मतलब लेंथ ऑफ सॉइल को मैं जेड कह रहा हूं, समझ गया? कोई कंफ्यूजन? कोई कंफ्यूजन नहीं। इससे पहले हमने एल कहा था कहीं पर, यहाँ पे जेड ले लो, इस चैप्टर में जेड जेड ही चलता है, फॉर्मूला इसी तरह से किताबों में लिखी गई है। तो एच की जगह आई जेड पुट कर दो तो सीपेज प्रेशर क्या हो गया, आई जेड गामा डब्ल्यू। ये फॉर्मूला देखिए होगी किताब में, आई जेड गामा डब्ल्यू। तो this is your seepage pressure. आप इस तरह से निकाल सकते हैं। आई इक्वल टू क्या है, hydraulic gradient, hydraulic gradient. Now seepage force क्या होगा, मान लो ये जो सॉइल है सीपेज हो रहा है इधर से, मतलब वाटर इधर से एंटर हो रहा है, तो इस सॉइल का जो क्रॉस सेक्शन एरिया है, है ना, क्रॉस सेक्शन एरिया मतलब ये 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 ऐसा अगर मैं दिखाऊं थ्री डी में, ठीक है, ये थ्री डी में, तो तुमको पता चलेगा ये जो एरिया है, ये this particular area, this is the cross section area of soil. तो फ्लो तो ऐसे ही हो रहा है ना, ठीक है, वो पूरे क्रॉस सेक्शन एरिया से एंटर कर रहा है पानी ना। तो सीपेज फोर्स अगर मैं निकालने जाऊं तो प्रेशर लग रहा है, प्रेशर इनटू एरिया। तो सीपेज फोर्स अगर मैं बोलूं आपसे तो ये आप बोलोगे sir seepage pressure into cross section area of flow, तो कितना आप बोलोगे sir I Z gamma W A, ठीक। तो ये हो गया आपका seepage force. Specific seepage force क्या होगा, स्पेसिफिक सीपेज फोर्स पूछते हैं बाबू एग्जाम में, इसलिए लिखवा रहा हूं। आप बोलोगे सर स्पेसिफिक आ गया मतलब पर यूनिट वॉल्यूम बात हो रही होगी, मैं बोला हाँ। तो सीपेज फोर्स, एक मिनट, तो seepage force per unit volume ले लीजिए सर, तो क्या लिखोगे seepage force, I Z gamma W into A, volume of soil क्या लिखोगे अभी जो बताया, Z into A, length into cross section area volume, तो आई गामा डब्ल्यू बस।
I gamma W, ये होगा आपका स्पेसिफिक सीपेज फोर्स। पूछता है आपको, बोल देगा कि आई जेड गामा डब्ल्यू क्या है, आपको पूछ लेगा आई गामा डब्ल्यू क्या है, ठीक है, ऐसे, या फिर आपसे आपसे केवल पूछ लेगा आई जेड गामा डब्ल्यू क्या है, या फिर I Z gamma W A क्या है, है ना, अलग अलग। तो seepage pressure, seepage force, specific seepage force, तीन आइटम। अब एक टॉपिक को समझो, favourable and adverse condition of flow क्या है समझना। ये मैंने सॉइल प्रोफाइल कंसीडर किया, तो यहाँ पे सॉइल पार्टिकल्स होंगे ना बाबू, सॉइल सॉलिड के पार्टिकल्स होंगे, है ना, दोनों में सॉइल सॉलिड के पार्टिकल्स हैं, इधर भी हैं सॉइल सॉलिड के पार्टिकल्स अवेलेबल हैं, प्रेजेंट हैं, ठीक है, इनके बीच में वॉइड वगैरह प्रेजेंट है। अब देखो मैं फ्लो ले रहा हूं दो दो तरीके से, एक ले रहा हूं वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन, एक ले रहा हूं वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन। मतलब पहला वाला केस में क्या हुआ, ऊपर से नीचे फ्लो आ रही है, वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन, ये क्या है, vertically downward flow, downward flow. ये किधर है, vertically upward direction, vertically upward direction. अब मुझे ये बताओ, एक एक करके देखते हैं। जब वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है तो सीपेज प्रेशर किधर लगेगा, वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में, because in direction of flow seepage pressure act, तो वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में ही सीपेज प्रेशर लगेगा। जब वर्टिकली अपवर्ड फ्लो हो रही है तो सीपेज प्रेशर किधर लगेगा, सॉइल प्रोफाइल के ऊपर वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में सीपेज प्रेशर लग रहा होगा, सीपेज प्रेशर भी वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा होगा, तो in direction of flow seepage pressure is acting. अब देखो बात, मैं यहाँ बात करना चाहता हूं इफेक्टिव स्ट्रेस के बारे में, मतलब जो अपना सॉइल सॉलिड है उसका स्ट्रेंथ के बारे में, उसका लोड कैरिंग कैपेसिटी के ऊपर हम बात कर रहे हैं सॉइल सॉलिड का। जब फ्लो हो रही है सॉइल में किसी एक पर्टिकुलर हाई पॉइंट से किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, मान लो डाउनवर्ड डायरेक्शन में हो रही है, ठीक है, तो सीपेज प्रेशर भी उसी डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रही है। इफेक्टिव स्ट्रेस का डायरेक्शन जनरली क्या होता है, हमेशा it is downward direction only. जो इफेक्टिव स्ट्रेस का डायरेक्शन है it is downward direction only. Effective stress का जो डायरेक्शन है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन है हमेशा, चाहे वो फ्लो हो रही हो या नहीं हो रही हो, उससे मतलब नहीं है। इफेक्टिव स्ट्रेस का जो डायरेक्शन है, है ना, इसको मैं बोलता हूँ sigma effective direction is always downward, is फंस रही है। वेल ये टॉपिक के बाद इसको बंद कर देंगे क्लास। Is always डाउनवर्ड, चाहे वो फ्लो हो रही हो या नहीं हो रही हो। ये सिग्मा इफेक्टिव का डायरेक्शन मैंने यहाँ यहाँ पर भी दिखा दिया। तो अब देखो पहला वाला केस में वर्टिकली डाउनवर्ड, तो सीपेज प्रेशर भी उधर वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो क्या वो इफेक्टिव स्ट्रेस में कंट्रीब्यूट नहीं कर दे रहा है? मतलब सॉइल पार्टिकल्स को और करीब धकेल रहा है ना, एक दूसरे के करीब धकेल रहा है, है ना। तो क्या वो इफेक्टिव स्ट्रेस में नहीं कंट्रीब्यूट कर रहा है? इफेक्टिव स्ट्रेस को बढ़ाने में मदद कर रहा है, वॉइड साइज को रिड्यूस कर रहा है, है ना, सॉइल पार्टिकल को एक दूसरे के करीब ला रहा है, वॉइड साइज को रिड्यूस कर रहा है, and contributing in increasing the effective stress, overall effective stress of soil mass. तो ये फेवरेबल कंडीशन ऑफ फ्लो है कि हम चाहेंगे कि अगर सॉइल में सीपेज हो, अगर हो रहा है तो वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में हो, वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में नहीं हो। क्यों? अगर वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में होगा तो जो सीपेज फोर्स है या सीपेज प्रेशर है या फोर्स जो भी कह लो, इधर सीपेज प्रेशर इधर लग रहा है पीएस डाउनवर्ड, ये अपवर्ड लगेगी, इफेक्टिव स्ट्रेस नीचे लग रही है और ये अपवर्ड लगेगी, तो स्ट्रेस उसका यूनिट देखो स्ट्रेस का किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, इसका भी यूनिट देखो प्रेशर का किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। तो ये ऊपर से नीचे लग रहा है, ये नीचे से ऊपर लग रहा है। तो हो सकता है कि एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, एक पर्टिकुलर कहीं डेप्थ पे, कहीं पर इफेक्टिव स्ट्रेस बराबर हो जाए इस पीएस के। जब इफेक्टिव स्ट्रेस बराबर हो जाएगा इस पीएस के, तो अपना जो सॉइल सॉलिड है उसका स्ट्रेंथ जीरो, मतलब थोड़ा सा भी वो लोड नहीं ले पाएगा। तो ये अनफेवरेबल कंडीशन है, हम ये नहीं चाहते हैं। जब अपवर्ड फ्लो होती है ना, तभी क्विक सैंड कंडीशन डेवलप हो जाता है। मैं आपको बताऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा। Quick sand condition is condition when up there is upward flow. तो upward flow is unfavourable condition, downward direction flow is favourable condition, क्योंकि ये इस कारण से इफेक्टिव स्ट्रेस वगैरह बढ़ जाती है, इफेक्टिव स्ट्रेस बढ़ती है, परमिएबिलिटी डिक्रीज होती है, वॉइड रेशियो डिक्रीज होती है, load carrying capacity of soil increase होती है। तो ये सारा सब पॉजिटिव पॉजिटिव में चलेगा। लेकिन अगर अपवर्ड डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है, सब नेगेटिव नेगेटिव, उल्टा उल्टा उल्टा, समझे? तो आप यहाँ पे इसको लिख लो, this is your favourable condition. तो यहाँ पे लिख दिया मैंने this is your favourable condition, that is your adverse condition. Favourable condition में क्या हो रहा है, आपका इफेक्टिव स्ट्रेस इंक्रीज हो रहा है, इफेक्टिव स्ट्रेस इंक्रीजेस। इसमें क्या हो रहा है, effective stress decreases, effective stress of soil decreases, ठीक है। तो ये आपका फेवरेबल और एडवर्स कंडीशन। तो इस चीज का हम आगे यूज कर रहे होंगे, है ना। अभी जो हमारा अब नेक्स्ट टॉपिक है, अभी तो मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि मेरा लैपटॉप थोड़ा फंसने लगा है। जैसे ही जो नेक्स्ट क्लास में हम देखेंगे effect of this flow on effective stresses, ठीक है। हम डिफरेंट सॉइल लेंगे, पहले एक नो फ्लो कंडीशन की फ्लो नहीं हो रही है, उस केस में तीनों पॉइंट पे इफेक्टिव स्ट्रेस निकालेंगे। फिर लेंगे हम कि डाउनवर्ड डायरेक्शन में फ्लो हो रही है उसी पर्टिकुलर सॉइल में, और तीन अलग अलग पॉइंट पे इफेक्टिव स्ट्रेस निकालेंगे। फिर लेंगे अपवर्ड फ्लो हो रही है, फिर इफेक्टिव स्ट्रेस निकालेंगे सेम पॉइंट्स पे, एनालिसिस करेंगे। लंबा अच्छा टॉपिक है ये पूरा चैप्टर, है ना। निका फिर वो इफेक्टिव स्ट्रेस वगैरह निकालने के बाद फिर आपस में तीनों को सबको कंपेयर करेंगे, फिर वहां से कंक्लूजन निकालेंगे, क्विक सैंड कंडीशन वगैरह पढ़ेंगे। ओके, मतलब सोचो ना यार, सीपेज बहुत ही जबरदस्त चीज है। जैसे डैम वाला मैंने एक एग्जांपल दिया था कि डैम के बेस में फ्लो हो रही है, उस कारण से पाइपिंग फेलियर हो जाता है डैम का बेस का, और डैम मान लो ऐसे खड़ा था, ऐसे हो जाएगा टिल्ट, नीचे से गड्ढा कर देता है। वो सीपेज होने के कारण जो नीचे की मिट्टी है वो पानी के साथ बह के निकल जाएगा। सीपेज फोर्स लग रहा है ना, प्रेशर लग रहा है, प्रेशर वो क्या कर रहा है, वो लगा रहा है, मतलब वो मिट्टी को आगे धकेल रहा है, आगे लेके लेके निकल जाता है डाउन स्ट्रीम एंड से। पाइपिंग हो जाता है नीचे, मतलब पाइप जैसे बन जाते हैं, फ्लो चैनल्स बन जाते हैं। तो वो जमीन जो है, बेस जो है अंदर कमजोर हो जाता है, जैसे चूहा लगता है, जैसे चूहा बिल नहीं बना देता है, है ना, तो वो उस तरह से हो जाता है, वो पानी के बहने के कारण, सीपेज होने के कारण। तो नीचे बेस कमजोर हो गया तो मिट्टी धंस जाएगा, settlement of dam, dam fail, कितना बड़ा दुर्घटना हो सकता है। हाँ, तो इसलिए हमको क्या कम करना होगा, ये जो सीपेज प्रेशर लग रही है इसको कम करना होगा ना। तो उसको कम करने का तरीका क्या है, मतलब हम बेसिकली हाइड्रोलिक ग्रेडियंट को कम करते हैं, है ना, head loss per unit length of flow, इसको कम करते हैं। क्यों? अगर head loss per unit length of flow ज्यादा होगा तो बहुत तेजी से बह रही होगी, बहुत ज्यादा वो सीपेज प्रेशर लगा रहा होगा, तो आई को हम कम करने का कोशिश करते हैं। तो सीपेज हेड तो उतना रहेगा कांस्टेंट, है ना, एच जितना है मान लो उतना रहेगा ये, कि मतलब ये पॉइंट ए पे टोटल टोटल पॉइंट ए पे टोटल हेड इतना था, पॉइंट बी पे टोटल हेड इतना है, ये तो हमेशा कांस्टेंट रहेगा। आप अपस्ट्रीम डाउन स्ट्रीम कंडीशन नहीं चेंज कर पा रहे हो। तो हम क्या करते हैं, सीट पाइल वगैरह लगाते हैं, इरिगेशन में पड़े होंगे डैम के नीचे सीट पाइल वगैरह लगाते हैं, जिस कारण से क्या होता है, या फिर कट ऑफ वाल वगैरह प्रोवाइड करते हैं, जिस कारण से क्या होता है, जो फ्लो की लेंथ है, सीपेज की लेंथ है, वो बढ़ जाती है। तो सीपेज की लेंथ अगर बढ़ जाएगी तो head loss per unit length.
कम हो जाएगी, हाइड्रोलिक ग्रेडियंट कम हो जाएगी, तो ऐसे केसेस में पाइपिंग फेलियर होने की चांसेस कम हो जाती है। बहुत सारे थ्योरी हैं, ब्लिक क्रीप थ्योरी, खोसलास थ्योरी, पूरा इनके ऊपर, इन्हीं एनालिसिस के ऊपर डिपेंड करता है, है ना। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत क्रिटिकल चीज है। और डैम के केस में तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है। हम यहाँ पर भी पढ़ेंगे डैम का कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज, जैसे फ्लो नेट में सिखाऊंगा आपको यहाँ पे, है ना। तो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें मैं सिखाऊंगा डैम के बेस के नीचे का, पाइपिंग फेलियर वगैरह के बारे में भी यहाँ पर भी कुछ ना कुछ मैं डिस्कस करूंगा। ओके, टेंशन लेने का नहीं है, अभी चैप्टर चलेगा अभी ये। ओके, तो यहाँ तक समझ में आया कि नहीं ये बताओ। नहीं समझ में आया तो क्या समझ में नहीं आया, क्या पॉइंट वीडियो में कमेंट करके पूछो, ठीक है, या फिर ग्रुप में अगर जुड़े हो तो वहां मैसेज करके पूछो, बताया जाएगा। फोन नंबर अगर हमारा आपके पास है तो कॉल करके पूछो या व्हाट्सएप पे मैसेज करके पूछो, बताया जाएगा, ठीक है। मन लगा के पढ़ो बाबू, साथ है तुम्हारे। All the best.